घरेलू कले के चलते फरिदबाद के गाउं सुनपेड में देर रात को पती पत्नी ने जहरीला पधार्त निगल लिया जिसमें महिला की मौत हो गई जबकि पती को इलाज के लिए दिली के सब्दरजंग अस्पताल में रेफर कर दिया है पती की हालत बेहद ही चिंता जनख बताई जा रही है फिलहाल पुलिस ने मृतिका के शब को पॉस्ट मॉटम के लिए बादशाख खान अस्पताल में रखवा दिया है और पूरे मामली की जाच शुरू कर दी गई है दिखाई दे रहा यह फर्यदाबाद का सुनपेड गाव है जहां रहने वाले दमपती ने घरेलू कला के चलते देर राद जहरीला पधार्त निगल लिया दरसल मूलरूप से सागरपूर गाव निवासी रंजीत की शादी चंदावली गाव निवासी काजल उफर अनीती के साथ हुई शादी के कुछ समय बाद रंजीत अपनी पत्नी के साथ सुन पेड में रहने लगा अस्पिताल में भटी रंजीत के भतीजे दीपक की माने तो घर में चाचा चाची के बीच में किसी बात को लेकर कहा सुनी हो गई थी जिस पर दोनों ने जहर खा लिया इसमें उसकी चाची की मौत हो गई जबकि चाचे की हालत चिंता जनक बताई जा रही है वही पुलिस की माने तो दोनों के बीच कलह रहता था जिस पर रात को भी इनका जगड़ा हुआ करता था और दोनों ने जहर खा लिया इसमें महिला की मौत हो गई जबकि रंजीत को दिल्ली के सबदर्जंग अस्पिताल में दाखिल कराए गया पुलिसस मामले की कारवाही में जुटी है सब्सक्राइब करें कि अपस में सुनपेड रहते थे आपना तूतुमें में बात होगी उसके ओपर इन रात के टैम कोईजन खा लिया हुआ इसको तो होगिया इसके बात कितने समय से सुनपेड में रहे थे बता रहे हैं गहीं और के रहने वाले से गाव की हमारे सागरपूर की हैं और सब्सक्राइब करें दो तीन शाल साल से रह रहे थे तो कि अगयरे चलाते हैं तो इनकी जैसे फैमिली बताएं तो बच्चे कितने हैं और दो बच्चे हैं चोट चोटे दो बच्चे हैं कितने साल के होगा है कि एक साल चोटा एक साल चोटा एक साल है तो काफी समय से ईक ढ़ारते वाले पीछे से कांके रहने वाले सागरपुर के तो फैमिली से अलग रहते थे अपने माता पिता से हाँ अलगी रहते हैं